देखिए, इंडिया गठबंधन में सबसे पहले अगर सीट किसी को मिला है तो वो TunaJiPandey हैं। TunaJiPandey अब राजद के टिकट पर Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे और अब वो तैयारियों में जुट गए हैं। साफ तौर पर वो इशारा दे रहे हैं कि Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र से वो चुनाव लड़ेंगे और जब वो Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे तो थोड़ा Maharajganj Lok Sabha का जातीय समीकरण और इतिहास जानते हैं कि वहां पर कौन-कौन लोग सांसद रहे हैं, किस जाति की जो पकड़ है वो सबसे अधिक है। तो Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र को दूसरा चित्तौड़गढ़ कहा जाता है और चित्तौड़गढ़ का मतलब राजपूतों का दबदबा, और यहां पर राजपूतों, अ, राजपूत समाज से आने वाले सांसदों का भी दबदबा रहा है। चाहे आप राम बहादुर सिंह की बात कर ले या फिर उमाशंकर सिंह की बात कर ले, प्रभुनाथ सिंह की बात कर ले, JanardanSinghSigriwal की बात कर ले, ये सभी लोग राजपूत समाज से हैं और ये लगातार Maharajganj पर अपना राज जमाते रहे। लेकिन इस बार परिवर्तन देखने को मिलने वाला है। इस बार कोई ब्राह्मण आ रहा है और वो भी राजद के टिकट पर। जातीय समीकरण को समझिए, यहां पर सबसे अधिक राजपूतों का बोलबाला है और उसके बाद यादव, फिर आपको ब्राह्मण और भूमिहार, भूमिहार ब्राह्मण कहें या फिर ब्राह्मण भूमिहार कहें, इनका दबदबा है। ब्राह्मण भूमिहार का जो वोट है लगभग 2 लाख वोट वो एनडीए को हर बार जाता है। जो स्वर्ण समाज का वोट है वो लगातार एनडीए को जाते रहा है, लेकिन इस बार समीकरण बदलेगा। इस बार यादव ब्राह्मण भूमिहार मिलेगा और इंडिया गठबंधन को वोट करेगा। इसके लिए समझिए, जहां एक तरफ Maharajganj से लगातार राजपूत चुनाव लड़ते आए हैं, अगर आप 2014 की बात करें तो सिग्रीवाल वर्सेस प्रभुनाथ सिंह हुआ, आप 2019 की बात करें तो सिग्रीवाल वर्सेस रणधीर सिंह हुआ, प्रभुनाथ सिंह के बेटे, और उसके बाद साधु यादव भी यहां से चुनाव लड़े, लेकिन साधु यादव लड़ाई में कहीं नहीं थे, लेकिन लड़ाई हमेशा किससे हुआ। उसके बाद 2014 में यहां से धूमल सिंह भी चुनाव लड़े थे, वो भी राजपूत से आ, समाज से आते हैं। तो हमेशा यहां पर लड़ाई राजपूतों की ही हुई है, राजपूत की लड़ाई राजपूत से। लेकिन इस बार लड़ाई अलग होने वाली है। ब्राह्मण इस बार चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं और नाम है TunaJiPandey। TunaJiPandey इस बार चुनावी मैदान में उतरने वाले हैं और तेजस्वी यादव की तरफ से उनको हरी झंडी मिल गई है। Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र में वो लग गए हैं और कल से क्षेत्र भ्रमण करने लगे हैं। और देखिए दो लाख हमने आपको बताया है कि दो लाख ब्राह्मण भूमिहार का वोट जो है वो एनडीए को जाता है, लेकिन अगर TunaJiPandey उतरते हैं मैदान में तो जातीय जो वोट है वो तो बदलेगा ही, क्योंकि आज भी बिहार में लोग जाति के आधार पर वोट करते हैं। तो लोग देखेंगे कि हमारे समाज के लोग अब आ रहे हैं, हमारे समाज का कोई नेता हमारे बीच आया है, तो ब्राह्मण और भूमिहार कटेगा। क्योंकि Maharajganj Lok Sabha में आज तक जल्द ही कोई भी पार्टी जल्दी किसी ब्राह्मण और भूमिहार को टिकट नहीं दी है, लेकिन इस बार राजद जो है एक ब्राह्मण को उतारने जा रहा है। TunaJiPandey लगातार सिवान से राजद के टिकट पर चुनाव लड़ने की बात कर रहे थे, लेकिन उनको महाराजगंज शिफ्ट किया जा रहा है क्योंकि गोपालगंज रिजर्व सीट है, तो सिवान से के बगल में गोपालगंज और गोपालगंज के बगल में महाराजगंज, तो महाराजगंज में इनको शिफ्ट कर दिया गया है और इस बार Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र से वो चुनाव लड़ने वाले हैं। तो हमने आपको बताया कि दो लाख ब्राह्मण और भूमिहार का वोट, तो उसमें से लगभग एक से डेढ़ लाख वोट जो है वो TunaJiPandey काट लेंगे एनडीए का। Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र में जो है आपको छह विधानसभा क्षेत्र है और उस छह विधानसभा क्षेत्र में तीन पर राजद का कब्जा है, एक पर कांग्रेस का और एक पर माले का कब्जा है और एक ही सीट पर भाजपा का कब्जा है। तो अगर विधानसभा के हैसियत से आप देखें तो इसमें भी TunaJiPandey को बहुत फायदा मिलने वाला है, क्योंकि तीन जो राजद का सीट है, विधायक राजद के हैं, वो तो अपने ही सांसद को, अपने जो पार्टी से सांसद आएंगे उनको समर्थन करेंगे, कांग्रेस का भी समर्थन मिलेगा, माले का भी समर्थन मिलेगा। आप अगर देखें तो माझी विधानसभा क्षेत्र माले का है, अगर वहीं बात करें तो फिर महाराजगंज में एकमा विधानसभा क्षेत्र पड़ता है, वो राजद का है, और उसके बाद गोरिया कोठी जो है ये भाजपा के पाले में चला जाता है। महाराजगंज में कांग्रेस के ही विधायक हैं जिनका नाम विजय शंकर दुबे है, वो पहले आपको माझी विधानसभा से थे और उसके बाद फिर वो महाराजगंज में शिफ्ट हो गए हैं। तो ये समीकरण जब TunaJiPandey के साथ होगा तो TunaJiPandey की जीत होगी। और 2019 में अगर देखा जाए तो JanardanSinghSigriwal को पांच लाख छियालीस हजार तीन सौ बावन वोट मिले थे, वहीं रणधीर सिंह को तीन लाख पंद्रह हजार पांच सौ अस्सी वोट मिले थे। लेकिन अब अगर TunaJiPandey आते हैं तो JanardanSinghSigriwal का जो पांच लाख वोट है उसमें से आप डेढ़ लाख वोट माइनस कर लीजिए तो लगभग उनके पास मात्र चार लाख वोट मिले पड़ेगा। और उसके बाद फिर आपको विधायक जो है वो वोट करवाएंगे, सांस उसके बाद सांसद का अपना वोट होता है और राजपूत जो है वो वोट करेंगे, ब्राह्मण जो है वो वोट करेंगे, भूमिहार वोट करेंगे। तो ऐसे में ये देखा जा रहा है कि तेजस्वी का ये जो नया समीकरण बनाने का तरीका है ये फायदेमंद होने वाला है। और तेजस्वी यादव भी समझ गए हैं कि अगर Maharajganj Lok Sabha पर अपना झंडा लहराना है तो किसी ब्राह्मण भूमिहार को उम्मीदवार बनाइए और उसके बाद Maharajganj Lok Sabha क्षेत्र पर अपना झंडा लहरा लीजिए। अब आगे देखिए क्या होता है, किस तरीके से TunaJiPandey जब क्षेत्र में घूम रहे हैं तो माहौल किस तरीके से बनाते हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.